Hello friends, welcome to Bluebell online study. Friends, आज के इस वीडियो में हम अध्याय टू के लेक्चर नंबर ट्वेल्व में हिमाचल प्रदेश की प्राकृतिक झीलें, गर्म पानी के स्रोत और हिमाचल प्रदेश के प्रमुख झरने और चश्मों के बारे में कम्प्लीटली डिस्कस करेंगे। तो इस वीडियो के साथ हम अध्याय टू का थ्योरी सेक्शन कंप्लीट कर लेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स, मैं अध्याय टू में मैंने जितने भी टॉपिक आपको क्लियर करवाए हैं, मैं उन सब के आपको वन लाइनर क्वेश्चंस लेकर आऊँगी ताकि हमें आइडिया मिल सके कि किस तरह से एग्जाम्स में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो उस वन लाइनर क्वेश्चन से आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी। तो पहले फ्रेंड्स, आपने थ्योरी सेक्शन के सभी वीडियोस देखने हैं ताकि जो वन लाइनर क्वेश्चन मैं लेकर आऊँगी वो क्वेश्चन आपको लंबे समय तक याद रहे। तो आपने फ्रेंड्स वीडियो में लास्ट तक बने रहना है, वीडियो को लाइक करना है। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को अब हम स्टार्ट करते हैं। हिमाचल प्रदेश की प्राकृतिक झीलें। तो सबसे पहले हम कुल्लू से स्टार्ट करते हैं। कुल्लू में है मंतलाई झील। ये झील 4116 मीटर ऊंचाई पर स्थित है और ये झील पार्वती नदी के उद्गम स्थल के रूप में भी जानी जाती है। उसके बाद है फ्रेंड्स भृगु झील। इसे भृगु ऋषि की तपोस्थली के रूप में भी जाना जाता है। और उसके बाद है श्रृंग त्युंग झील। इसे श्रृंग ऋषि की तपोस्थली के रूप में जाना जाता है। और है दियोरी व हंसा झील। ये दोनों झील सेंज घाटी में स्थित है, दियोरी व हंसा झील। उसके बाद है फ्रेंड्स सरवालसर झील बंजार में स्थित है। इस झील की ऊंचाई 3100 मीटर है तथा बूढ़ी नागिन इस झील की देवी है और बूढ़ी नागिन का मंदिर घ्यागी में है। उसके अलावा है डहनासर झील। डहनासर झील की ऊंचाई 15,000 फुट है। इस झील के समीप भगवान शिव ने त्रिशूल से डायन का संहार किया था, जिसकी वजह से इस झील का नाम डहनासर झील पड़ा। उसके बाद है फ्रेंड नैनसर झील। नैनसर झील कुल्लू के बाहरी सिराज में स्थित है और भीम द्वार और श्रीखंड महादेव के बीच 4000 मीटर की ऊंचाई पर स्थित है और यहाँ पर पांडव पुत्र भीम ने एक गुफा का निर्माण भी किया था। उसके बाद है दशर झील। दशर झील कुल्लू में स्थित है और रोहतांग दर्रे के समीप स्थित है। दशर झील की ऊंचाई 4200 मीटर है और ऐसा माना जाता है कि इस झील में स्नान करने के बाद मुगल बादशाह अकबर की बेटी को अंतरंग की जो बीमारी थी वो इस झील में स्नान करने से सही हुआ था। तो ये एक स्टोरी है, मैंने इसे भी ऐड किया है ताकि आपको याद करने में इजी रहे। उसके बाद है कांगड़ा। कांगड़ा में है फ्रेंड्स डल झील और करेरी झील। डल झील ये धर्मशाला से 11 किलोमीटर दूर 1775 मीटर की ऊंचाई पर स्थित है और करेरी झील, इस झील की ऊंचाई 1810 मीटर है, तो इसको भी याद रखना है आपने।
नेक्स्ट है कुमारवा झील, जो कि मंडी में स्थित है और इस झील की ऊंचाई 3150 मीटर है। उसके बाद है पराशर झील। पराशर झील की ऊंचाई 2743 मीटर है और ये भी डिस्ट्रिक्ट मंडी में स्थित है। उसके बाद है कुंतभियोग। कुंतभियोग झील रिवालसर से चार किलोमीटर की दूरी पर नैना देवी धार पर स्थित है और इस झील का संबंध पांडवों की माता कुंती से बताया जाता है तथा इस झील की ऊंचाई 1700 मीटर है। उसके बाद है कामरूनाग। कामरूनाग स्थित है च्योचट तहसील में और इसकी ऊंचाई 3150 मीटर है। फ्रेंड्स, ये हम जितने भी झील अभी डिस्कस कर रहे हैं ये सभी प्राकृतिक झील है, ठीक है। रिवालसर झील, ये झील हिंदू, सिख व बौद्ध तीनों धर्मों का तीर्थ स्थान इसे माना जाता है। ये झील बौद्ध लोगों के लिए पद्माचन के नाम से जाना जाता है तथा बौद्ध भिक्षु पद्म संभव के जन्मदिन पर यहाँ पर छेशु मेला लगता है और इसके अलावा रिवालसर झील को तैरते हुए टापुओं का झील भी कहते हैं, इसको भी याद रखना है आपने। उसके बाद है कलासर झील। कलासर झील रिवालसर झील के किनारे पर बसे शहर में स्थित है। इस झील की ऊंचाई 1755 मीटर है। उसके बाद फ्रेंड्स हम कुछ और झील के नाम भी डिस्कस कर लेते हैं जो कि मंडी में स्थित है। सुखसार झील हो गया, लीलासर झील हो गया, डाबरूसर झील, खादलासर झील, ये सभी झील मंडी की प्रमुख झीलें हैं। उसके बाद देखते हैं चंबा में कौन कौन से झील है। गडासरू झील चौराह तहसील में देवी कोठी के पास स्थित है और इसकी ऊंचाई 3505 मीटर है। उसके बाद है महाकाली झील चौराह तहसील के खुंडी में जांचू पंचायत में स्थित है तथा देवी काली को ये झील समर्पित है और इस झील की ऊंचाई तीन हजार छह सौ सत्तावन मीटर है। उसके बाद है फ्रेंड्स लामा झील। लामा झील भरमौर में स्थित है और सात झीलों का समूह भी लामा झील को कहा जाता है और लामा झील की ऊंचाई है तीन हजार नौ सौ बासठ मीटर। उसके बाद है फ्रेंड्स खजियार। इस झील को हिमाचल प्रदेश का स्विट्जरलैंड भी कहा जाता है। इसे ये नाम क्ली ब्लेजर ने सात जुलाई उन्नीस सौ बानवे को दिया था। ये विश्व का एक सौ साठवां स्थान है जिसे मिनी स्विट्जरलैंड का दर्जा दिया गया। इसकी लंबाई 0.5 किलोमीटर है और ऊंचाई एक हजार नौ सौ इक्यावन मीटर है। उसके बाद है चमेरा झील। चमेरा झील फ्रेंड्स, इसका आपने ध्यान रखना है कि ये एक कृत्रिम झील है, मतलब बनावटी झील है जो रावी नदी के पास बनी है। उसके बाद है फ्रेंड्स मणिमहेश झील। ये कैलाश पर्वत के नीचे स्थित है और इसकी ऊंचाई 3950 मीटर है। उसके बाद है सिरमौर के बारे में हम डिस्कस करते हैं। रेणुका झील, ये 2.5 किलोमीटर लंबी झील है और ये झील हिमाचल की सबसे बड़ी प्राकृतिक झील है। तो याद रखना है कि हिमाचल प्रदेश की सबसे बड़ी प्राकृतिक झील कौन सी है? रेणुका झील। और अगर कृत्रिम झील की बात करें तो हिमाचल प्रदेश की सबसे बड़ी कृत्रिम झील है गोविंद सागर झील, जो कि बिलासपुर जिले में स्थित है, जिसकी कुल लंबाई अट्ठासी किलोमीटर है और क्षेत्रफल एक किलोमीटर है, तो उसको भी आपने याद रखना है, ठीक है। और इसके अलावा रेणुका झील रामसर आर्द्र भूमि साइड में शामिल किया गया है और इसकी आकृति सोई हुई स्त्री के समान है। रेणुका भगवान परशुराम जो कि विष्णु के छठे अवतार थे, तो इनकी माता थी रेणुका। उसके अलावा परशुराम ने अपने पिता जमदग्नि के आज्ञा का पालन करते हुए अपनी माता का वध कर दिया था और जमदग्नि को जामलू देवता के रूप में जाना जाता है। उसके अलावा है फ्रेंड्स सुकेती झील। ये झील मारकंडा नदी के बाएं किनारे पर स्थित है। इसके बाद है शिमला। शिमला में चंद्रनाहन झील है। ये झील चार हज़ार दो सौ सतासठ मीटर ऊंचाई पर रोहड़ू शिमला में स्थित है। सात सरोवरों का समूह ये झील पब्बर नदी का उद्गम स्थल है। उसके बाद है तनुजुब्बल झील। ये झील नारकंडा के समीप स्थित है। उसके अलावा शिमला की कुछ और प्रमुख झीलों का नाम भी मैं बता देती हूँ। गढ़गुफर झील, कराली तथा ब्रादोनासर झील, ये सभी कुछ और प्रमुख झीलों के नाम थे। इसके बाद है किन्नौर। किन्नौर में दो प्रमुख झीलें हैं, नाको झील और सोरंग झील। नाको झील की ऊंचाई है तीन हज़ार छह सौ बासठ मीटर और सोरंग झील किन्नौर जिले में दूसरी मुख्य झील है। पहली है नाको और दूसरी है सोरंग झील। उसके बाद लाहौल स्पीति। लाहौल स्पीति में सूरजताल झील है जिसकी ऊंचाई 4270 मीटर है और ये बारालाचा दर्रे के समीप स्थित है और ये झील भागा नदी का उद्गम स्थल है। इसको भी याद रखना है, भागा नदी का उद्गम स्थल है सूरजताल झील। उसके बाद है फ्रेंड चंद्रताल झील। चंद्रताल झील को लोहित्य सरोवर के नाम से भी जाना जाता है और ये नाम चीनी यात्री ह्योनसांग ने दिया था। इसके अलावा इसकी ऊंचाई 4270 मीटर है। तो सूरजताल झील और चंद्रताल झील दोनों की ऊंचाई है 4270 मीटर। इसके अलावा देखते हैं फ्रेंड्स हम दीपक ताल के बारे में। दीपक ताल को सूरज ताल का छोटा भाई माना जाता है तथा ये झील दारचा और बारालाचा के बीच में 3200 मीटर की ऊंचाई पर स्थित है। उसके बाद है धंकर झील, ये स्पीति में स्थित है तथा नीलकंठ झील, ये झील लाहौल के नैनगार घाटी में स्थित है और इस झील में जो पानी है उसका रंग नीला है, इसीलिए इसे नीलकंठ कहा जाता है तथा इस झील में केवल पुरुष ही दर्शन कर सकते हैं। इस झील का संबंध महादेव के साथ बताया जाता है। इसके अलावा अब हम बात करते हैं कृत्रिम झील मतलब बनावटी झीलों के बारे में। गोविंद सागर झील बिलासपुर जिले में सतलुज नदी पर बनी ये झील हिमाचल प्रदेश की सबसे बड़ी कृत्रिम झील है और इस झील की लंबाई मैंने आपको बताया था 88 किलोमीटर तथा क्षेत्रफल एक सौ अठासठ किलोमीटर है। तो यहाँ से कई क्वेश्चंस हमारे क्लियर हो जाते हैं। सबसे पहले तो हिमाचल प्रदेश का सबसे बड़ा कृत्रिम झील गोविंद सागर झील है जो कि बिलासपुर जिले में स्थित है और सतलुज नदी पर बनी हुई है। और इसके अलावा गोविंद सागर झील की लंबाई अठासी किलोमीटर है तथा क्षेत्रफल एक सौ किलोमीटर है। तो ये सभी पॉइंट्स आपने याद रखना है। उसके बाद है फ्रेंड्स पोंग झील। ये झील कांगड़ा जिले में व्यास नदी पर बनी है। आपने झील भी याद रखना है और कौन से नदी पर बनी है या किस नदी से संबंध है उसे भी याद रखना है। तथा उन पोंग झील की लंबाई 42 किलोमीटर है और ये झील महाराणा प्रताप सागर के नाम से भी जाना जाता है। इसके अलावा पोंग झील के पास ही पोंग बांध भी है, ठीक है, जो कि 1960 में बना था। इसके बाद है पंडो झील। पंडो झील व्यास नदी पर बनी हुई है और ये मंडी जिले में स्थित है तथा इसकी लंबाई 14 किलोमीटर है। अब इसके बाद हम बात करते हैं फ्रेंड्स गर्म पानी के स्रोतों के बारे में। सबसे पहले मणिकरण। मणिकरण पार्वती नदी के दाएं किनारे पर स्थित है और यहाँ पे गर्म पानी के स्रोत पाए जाते हैं। ये स्रोत पुराने पुल से ब्रह्म गंगा तक एक किलोमीटर क्षेत्र में विस्तृत है। इसके अलावा वहाँ के जो आसपास की चट्टानें हैं वो भी गर्म हैं और पानी का तापमान उबलते हुए पानी के समान होता है और ये पानी अनेक चर्म रोगों को सही करने में सहायक होता है। इस मान्यता के कारण देश भर के लोग यहाँ स्नान करने आते हैं। इसके बाद है फ्रेंड्स तत्तापानी। तत्तापानी मंडी जिले में तथा सतलुज नदी के किनारे स्थित है और शिमला से इक्यावन किलोमीटर और नालदेहरा से 29 किलोमीटर दूर स्थित है। उसके बाद है ज्यूरी। रामपुर से आगे भारत तिब्बत सड़क पर ऊन नाले के किनारे स्थित है और यहाँ पर भी गर्म पानी के स्रोत पाए जाते हैं। इसके अलावा है वशिष्ठ। वशिष्ठ में भी गर्म पानी का स्रोत है जो कि मनाली से 6 किलोमीटर दूर व्यास नदी के किनारे पर स्थित है और यहाँ पे ग्रेनाइट की चट्टानों से गर्म पानी बाहर निकलता है। तो इसके अलावा फ्रेंड्स हम और भी पॉइंट्स देख लेते हैं कि कौन सी जगह पे गर्म और ठंडे पानी के चश्मे हैं, क्योंकि यहाँ से भी कई क्वेश्चंस पूछे गए हैं। सबसे पहले कुल्लू से स्टार्ट करते हैं। कुल्लू में है वशिष्ठ जो कि व्यास नदी के किनारे है, यहाँ पे गर्म पानी के चश्मे हैं। उसके बाद है खीर गंगा। खीर गंगा का संबंध पार्वती नदी से है, यहाँ पर भी गर्म पानी का चश्मा है। और उसके बाद है कसौल। कसौल का भी संबंध पार्वती नदी से है, यहाँ पर भी गर्म पानी का चश्मा है। और उसके बाद है मणिकरण, और मणिकरण पार्वती नदी के किनारे बसा है और यहाँ पर भी गर्म पानी के चश्मे हैं जो कि मैंने अभी पीछे स्लाइड में डिस्कस किया था। तथा रहला, रहला भी कुल्लू मनाली में ही स्थित है, यहाँ पर ठंडे पानी के चश्मे हैं। उसके बाद है फ्रेंड्स क्लाथ। क्लाथ व्यास नदी के दाएं किनारे पर स्थित है, यहाँ पे पानी ना तो ज़्यादा गर्म है और ना ही ज़्यादा ठंडा है। उसके बाद एक बहना है जो कि कुल्लू के बाहरी सिराज में स्थित है, ये सतलुज नदी के किनारे स्थित है, यहाँ पर भी गर्म पानी के चश्मे हैं। उसके बाद है ज्यूरी जो कि शिमला में स्थित है, ये अन्नू नाले के पास स्थित है और यहाँ पर भी गर्म पानी के चश्मे हैं। तथा चेड़विक, और यहाँ पे पानी ठंडा है। उसके बाद है किन्नौर। किन्नौर में टापरी में गर्म पानी के चश्मे हैं। और कांगड़ा, कांगड़ा में भागसूनाथ में ठंडे पानी का चश्मा है। उसके बाद है ज्वालामुखी, ज्वालामुखी व्यास नदी के पास है, ठंडे पानी के चश्मे हैं। उसके बाद है लुनानी, लुनानी की खोज कैप्टन ए कोलम्बन ने की थी और यहाँ पर भी ठंडे पानी के चश्मे हैं। उसके बाद है फ्रेंड्स सुला, सुला में भी ठंडे पानी के चश्मे हैं तथा चंबा, चंबा में सतधारा जो कि पंचकुला में स्थित है, यहाँ पे भी ठंडे पानी का ये झरना है। और उसके बाद है छांछो या धनेखा, यहाँ पर भी ठंडे पानी का ये चश्मे या झरना आप बोल सकते हो। उसके बाद है कलिका भी चंबा में ही स्थित है, यहाँ पर भी ठंडा पानी का चश्मा है। और उसके बाद है मंडी, मंडी करसोग में तत्ता पानी जो कि सतलुज नदी के दाएं किनारे स्थित है, यहाँ पे गर्म पानी का स्रोत है और उस पानी में गंधक पाया जाता है। इसके बाद है फ्रेंड्स कलात, कलात हिमाचल प्रदेश के कुल्लू डिस्ट्रिक्ट में स्थित है और ये व्यास नदी के दाएं किनारे में स्थित है। यहाँ पे पानी ना तो अधिक गर्म होता है और ना ही अधिक ठंडा रहता है। तो ये सभी फ्रेंड्स हिमाचल प्रदेश की प्रमुख झरने और चश्मों के बारे में हम डिस्कस कर चुके हैं। इसके बाद फ्रेंड्स हमने अभी तक अध्याय टू में जितने भी थ्योरी सेक्शन कंप्लीट किए थे, मैं आगे उन सभी थ्योरी सेक्शन से कुछ वन लाइनर क्वेश्चंस निकाल के लाऊंगी, जिससे हमें ये आइडिया लगेगा कि किस तरह से एग्जाम्स में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो ये हमारे लिए बहुत ही हेल्पफुल रहेगा आने वाले एग्जाम्स के लिए। मिलते हैं फ्रेंड्स अब हम हिमाचल प्रदेश के अध्याय टू के वन लाइनर क्वेश्चंस के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।